हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन शुरू करने जा रहे हैं Excellent desk work का model paper 4 SST subject का। हमने पहला, आ, दूसरा और तीसरा कंप्लीट कर लिया है। पहला हमने संजीव में ही कंप्लीट कर लिया था, दोनों में सेम है, कोई दिक्कत नहीं। आप संजीव से पढ़ेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं। लगभग हमारे संजीव desk work के छः model paper कंप्लीट हो चुके हैं। एक्सीलेंट का चौथा आज हमने शुरू कर लिया, ज़्यादा नहीं है, एक्सीलेंट में दस है और उसमें नौ है, तो जल्दी अपन कंप्लीट कर लेंगे। आपका टाइम टेबल भी आ चुका है, उसके हिसाब से आपको तैयारी करनी है। कम से कम प्रत्येक model paper को दो या तीन बार आपको जरूर देखना है, कम से कम दो, अधिक बार ज़्यादा जितनी बार देखोगे उतना ही अच्छा रहेगा आप सभी के लिए। बाकी मैथ सब्जेक्ट में एक्सीलेंट चल रही है, संजीव कंप्लीट हो चुकी है। साइंस सब्जेक्ट में भी आ, संजीव कंप्लीट होने को जा रही है और एक्सीलेंट शुरू कर रखा है सर ने। उन सभी क्लासों का लिंक मैं इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। अगर आपको फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करनी है डेस्कवर्कों की तो आप फ्री में जाके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram channel का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, innovationstudy के नाम से Telegram channel है, उस पर फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलेगा, शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास का पहला प्रश्न इस प्रकार से रहेगा। पहला प्रश्न है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, भगत सिंह ने दिया था। इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने औपचारिक रूप से कब कार्य करना प्रारंभ किया? विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने औपचारिक रूप से कब से या औपचारिक रूप से कब कार्य प्रारंभ करना शुरू किया था? सन उन्नीस सौ सैंतालीस में किया था। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से बंदरगाह सत्रह सौ अस्सी के दशक में, कौन से बंदरगाह सत्रह सौ अस्सी के दशक से व्यापारिक बंदरगाह के रूप में विकसित होने लगे थे? तो इसका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। बंबई और कलकत्ता के जो बंदरगाह हैं, बंबई और कलकत्ता के बंदरगाह हैं, वो विश्व व्यापारिक बंदरगाह के रूप में विकसित होने लग गए थे। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है, बाल गंगाधर तिलक द्वारा प्रकाशित पत्र का नाम था या प्रकाशित पत्र था। चार नंबर का ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, केसरी। बाल गंगाधर तिलक द्वारा प्रकाशित पत्र का नाम था केसरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग, अरे ऊपर लाइन चल गई, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग के भू उपयोग आंकड़े उपलब्ध हैं? तो लगभग आपके पास इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ जाएगा ए, तिरानवे प्रतिशत है, नब्बे नहीं तिरानवे प्रतिशत है। लगभग कितने हैं? तो तिरानवे प्रतिशत है।
बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? छह नंबर का right answer option number B हो जाएगा, मध्य प्रदेश में है, एमपी में है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत का दूसरा महत्वपूर्ण धातु शोधन उद्योग है। भारत का दूसरा महत्वपूर्ण धातु शोधन उद्योग, सात नंबर का right answer option number A हो जाएगा, एल्यूमिनियम है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा परिवहन साधन भारत के प्रमुख साधन है? निम्नलिखित में से कौन सा परिवहन साधन भारत में प्रमुख साधन है, ये आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सड़क परिवहन है वो सबसे प्रमुख साधन है भारत का। नेक्स्ट पे चलते हैं, बेल्जियम में निम्नलिखित में से किस महाद्वीप का देश है? बेल्जियम निम्न में से किस महाद्वीप का देश है? नौ नंबर का right answer option number A हो जाएगा, यूरोप है। यूरोप का देश है बेल्जियम, महाद्वीप का देश है तो यूरोप महाद्वीप का है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में शामिल नहीं है? समवर्ती सूची में शामिल नहीं है तो पुलिस समवर्ती सूची में शामिल है, रक्षा है, कृषि है, लेकिन ये ऑप्शन आपका डी वाला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। शिक्षा है वो समवर्ती सूची में शामिल नहीं, समवर्ती सूची में शामिल नहीं, नहीं पूछा है हमें, पूछा है शामिल है, ये क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय है समवर्ती सूची में शामिल है? है तो शिक्षा है, शिक्षा है वो समवर्ती सूची में शामिल है, इसका ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। समझ रहे हो? हम्म, अब थोड़ा गड़बड़ा जाता अच्छा नहीं है, पढ़ लिया है, ये शिक्षा है। नेक्स्ट हो जाएगा, निम्न में से किस देश में सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी का स्तर बहुत ऊंचा है? कहां पे है? ग्यारह नंबर का right answer option number D right हो जाएगा। जैसे नॉर्वे में है, स्वीडन में है, फिनलैंड में है, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई? इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई? बारह नंबर का right answer option number A हो जाएगा, अठारह सौ पिचासी में हुई थी। किस क्षेत्र की गतिविधियां प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र के विकास में मदद करती हैं? किस क्षेत्र की गतिविधियां प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र के विकास में मदद करती है? तो तेरह नंबर का right answer option number C right हो जाएगा, तृतीयक, तृतीयक। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था ऋणों के औपचारिक स्रोतों की कार्यप्रणाली पर नजर रखती है? तो <clears throat> चौदह नंबर का ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई, आरबीआई। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखती है?
पंद्रह नंबर का right answer option number D right हो जाएगा, बहुराष्ट्रीय कंपनी है। कौन सी है? बहुराष्ट्रीय कंपनी है, जिनका कारोबार एक देश के अलावा अन्य देशों में भी चलता रहता है, बहुराष्ट्रीय कंपनी कहलाती है। अब आप करेंगे रिक्त स्थान की पूर्ति। क्या करेंगे? रिक्त स्थान की पूर्ति करेंगे। <coughs> अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नेक्स्ट है खालिस्तान है। खालिस्तान में पहली कपड़ा मिल सन अठारह सौ चौपन में लगी, तो कहाँ पे लगी थी? बंबई में। कहाँ पे लगी थी? बंबई या मुंबई लिख सकते हैं, एक ही बात। नेक्स्ट है संवाद कौमुदी के लेखक हैं। संवाद कौमुदी के लेखक हैं राजा राममोहन राय हैं। कौन है भाई? राजा, राजा राम मोहन, मोहन राय, राजा राम मोहन राय है, समझ रहे हो। नेक्स्ट है पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू बांधों को खालिस्तान कहते थे। आधुनिक भारत का मंदिर क्या कहते थे? आधुनिक, आधुनिक, आधुनिक भारत का, आधुनिक भारत का मंदिर। ये पंडित जवाहरलाल नेहरू है, वो बांधों को कहते थे। बांधों, बांध जिसको, जिसका, जिसमें पानी होता है इकट्ठा किया जाता है, उनको बांध कहा जाता है। ये तो समझते ही होंगे सारे। राष्ट्रीय लोकदल का संबंध मुख्यतः खालिस्तान राज्य से है। राष्ट्रीय लोकदल, अकाली दल या लोकदल, राष्ट्रीय लोकदल। चार नंबर का राइट आंसर यूपी आ जाएगा क्या? उत्तर प्रदेश। राष्ट्रीय लोकदल का प्रमुख संबंध कौन से राज्य से? यूपी से है, उत्तर प्रदेश से है। नेक्स्ट है लोकतंत्र में फैसले खालिस्तान के अनुसार होते हैं। लोकतंत्र में फैसले हैं नियम कानून के अनुसार होते हैं। कैसे होते हैं? नियम, नियम कानून, नियम कानून के अनुसार होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपको दे रखा है कौन सा? छह नंबर। देशों का विकास के आधार पर, देशों का विकास के आधार पर वर्गीकरण करते समय खालिस्तान मापदंड का प्रयोग किया जाता है। तो देशों के विकास के आधार पर वर्गीकरण करते समय यहां पे आ जाएगा प्रति व्यक्ति आय। क्या आएगा? प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय मापदंड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, सरकार द्वारा अवरोधों या प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? उदारीकरण कहलाती है। उदारीकरण, उदारीकरण कहलाती है। तो ये सातवां इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा शुरू हो जाता है। इसमें आपको आंसर है वो एक शब्द में या एक पंक्ति में, एक लाइन में देना है, एक नंबर का है। सत्याग्रह क्या है? सत्याग्रह क्या है? सत्याग्रह के बारे में आपको बताना है। दमनकारी शक्तियों, क्या देखा आपको? दमनकारी, दमनकारी शक्तियों के विरुद्ध महात्मा गांधी जी द्वारा प्रयोग किया गया एक अहिंसात्मक ढंग सत्याग्रह है। अहिंसात्मक ढंग क्या है? सत्याग्रह है। नेक्स्ट है, इंग्लैंड में कपड़ा व्यापारी किससे ऊन खरीदते थे? इंग्लैंड के कपड़ा व्यापारी किससे ऊन खरीदते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टेपलर से। स्टेपलर से। और स्टेपलर कौन होता था? स्टेपलर जो उनको धागों या रेशों के अनुसार अलग-अलग उनको डिवाइड कर लेता था रेशों को, वो क्या कहलाता था? स्टेपलर कहलाता था। और उन्हीं से वो क्या खरीदते थे? कपड़ा खरीदते थे, ऊन खरीदते थे, सॉरी, कपड़ा व्यापारी। <coughs> नेक्स्ट है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने गुमास्तों की नियुक्ति क्यों की? ईस्ट इंडिया कंपनी ने गुमास्तों की नियुक्ति क्यों की? तो बुनकरों का निरीक्षण करने के लिए। क्यों की थी? बुनकरों का निरीक्षण करने के लिए किया। नेक्स्ट है, भारत के किन्हीं दो आंदोलनों के नाम बताओ जिन्हें वनों एवं वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए स्थानीय समुदायों ने आरंभ किया था, यह बताना है। तो ये हो जाएगा एक तो चिपको आंदोलन, एक नवधान्य आंदोलन। एक तो कौन सा है? नवधान्य आंदोलन है, एक है चिपको आंदोलन। नेक्स्ट है, पेंट्रो रसायन का क्या उपयोग है? पेंट्रो रसायन का क्या उपयोग है, इसके बारे में आपको जानकारी देनी है। पेंट्रो रसायन कृत्रिम रबर, प्लास्टिक, रंजक पदार्थ, दवाइयां, औषध रसायनों के निर्माण में प्रयुक्त किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बेल्जियम में कौन सी भाषा बोलने वाले लोग समृद्ध एवं ताकतवर रहते हैं? तो बेल्जियम में फ्रेंच भाषी लोग अधिक समृद्ध एवं ताकतवर रहे। जिनको फ्रेंच भाषा आती है वो अधिक समृद्ध और ताकतवर रहे हैं। नेक्स्ट है, महिलाओं को घरेलू उत्पीड़न से बचाने के लिए कोई एक तरीका सुझाव कीजिए। घरेलू हिंसा अधिनियम कानूनी नियमों की जानकारी देना। महिला को घरेलू हिंसा अधिनियम के जो कानूनी नियमों की जानकारी है वो अगर अपन दे देते हैं तो यहाँ से इसका <clears throat> निष्कर्ष हो जाता है, महिलाओं को घरेलू उत्पीड़न से बचाया जा सकता है। नेक्स्ट है, राजनीतिक दलों में पक्षपात क्यों विकसित होते हैं? राजनीतिक दलों में पक्षपात, एक दूसरे के प्रति कटाक्ष क्यों विकसित हो जाती है, क्यों उत्पन्न हो जाती है? देखो, राजनीतिक दल समाज के किसी एक हिस्से से संबंधित होते हैं, इसलिए उसका नजरिया समाज के उस वर्ग या समुदाय विशेष की ओर झुक झुका होता है जो राजनीतिक दलों के लक्ष्य विकसित करता है। ठीक है, नेक्स्ट है, अंतिम वस्तुएँ कौन कौन सी है? अंतिम वस्तुएँ कौन कौन सी है और प्रारंभिक वस्तुएँ कौन कौन सी है? अंतिम वस्तुएँ वे वस्तुएँ जिनका प्रयोग अंतिम उपयोग अथवा पूंजी निर्माण में होता है, उन्हें फिर से बेचा नहीं जाता, वे अंतिम वस्तुएँ होती है। और अंतिम वस्तुएँ के बारे में आप जान गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, विदेश में होने वाले विदेश में होने वाले आयात पर लगने वाला प्रतिबंध क्या कहलाता है? विदेश में होने वाले आयात पर लगने वाला प्रतिबंध क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है व्यापार अवरोधक। क्या कहलाता है अभी? व्यापार अवरोधक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपको दे रखा है चार नंबर क्वेश्चन शुरू हो जाएगा अभी, सॉरी चार नंबर क्वेश्चन से शुरू हो जाएगा और सेक्शन नंबर बी शुरू हो जाएगा। अब यहां से दो दो नंबर के क्वेश्चन है तो इनकी उत्तर सीमा आपको पचास शब्दों में रखनी है, पांच छह लाइन की रखनी है। महात्मा गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के प्रति असहयोग की नीति क्यों अपनाई? ब्रिटिश सरकार के प्रति असहयोग की नीति क्यों अपनाई बताइए। अपनी प्रसिद्ध पुस्तक हिंद स्वराज में महात्मा गांधी जी ने कहा था कि भारत में ब्रिटिश शासन भारतीयों के सहयोग से ही स्थापित हुआ था तथा यह शासन इसी सहयोग की वजह से चलाया जा रहा है। यदि भारत के लोग अपना सहयोग वापस ले तो वर्ष भर के भीतर ब्रिटिश शासन समाप्त हो जाएगा और स्वराज की स्थापना हो जाएगी। अतः गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध असहयोग आंदोलन चलाने का निश्चय कर लिया था। समझ रहे हो? क्लास को लाइक और शेयर करते रहें, इसमें कंजूसी नहीं करें। पांचवा क्वेश्चन है, कित्ता गावा कित्ता गावा अत्ता मारो कौन था? कित्ता गावा उत्ता मारो कौन था? इसका क्या योगदान है, संक्षेप में बताइए। नाम ही अजीब सुना है मैंने तो। कित्ता गावा उत्ता मारो कौन था? तो देखो, कित्ता गावा उत्ता मारो <coughs> एक चित्रकार था। उसका जन्म सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में, सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में एदो, जो कि वर्तमान में टोक्यो में है, में हुआ था। उत्तामारो ने उकियो, उकियो यानी जिसका होता है तैरती दुनिया के चित्र, उकियो को बोलते हैं, उकियो को बोलते हैं तैरती दुनिया का चित्र, नाम की एक नई चित्रकला शैली में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसमें आम शहरी का चित्रण किया गया। इसकी छपी प्रतियां यूरोप में, यूरोप और अमेरिका में पहुंची। इस चित्रशैली ने मान्य मान्य व वान गोंग जैसे चित्रकारों को प्रभावित किया। नेक्स्ट है चादर अपरदन और अवनालिका अपरदन में अंतर स्पष्ट करना है आपको। देखिए, मर्दा के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को मर्दा अपरदन कहते हैं। मिट्टी का एक स्थान से दूसरे स्थान पर चला चले जाना मर्दा अपरदन कहलाता है। या तो तेज हवा से कटाव लग जाएगा या पानी के तेज बहाव से कटाव लग जाएगा और मिट्टी एक स्थान से दूसरे स्थान पर चली जाएगी। जब जल विस्तृत क्षेत्र को ढक ढके हुए ढाल के साथ नीचे की ओर बहता है तो ऐसी स्थिति में उस क्षेत्र की ऊपरी मर्दा जल के साथ बह जाती है, इसे चादर अपरदन कहते हैं। यानी ऊपर से नीचे की तरफ पानी तेजी से बह रहा है और पानी बहते हुए पानी के साथ में मिट्टी का कट लग के, मिट्टी का कटाव होके मिट्टी उसके साथ बह जाती है, उसे क्या कहते हैं? चादर अपरदन कहते हैं। कई बार तेजी से बहता हुआ जल नीचे की ओर नरम मर्दा को काटते काटते गहरी नालियां बना देता है, ऐसे अपरदन को अवनालिका अपरदन कहते हैं। यानी पानी इतना कट जाता है, पानी इतना तेजी से बहता है, वहां पे इतना बड़ा कटाव लग जाता है कि वहां पे खाई, गहरी खाई या नाली बन जाती है, उसे क्या कहते हैं? अवनालिका अपरदन कहते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर सात, इसमें दे रखा है पर्याप्त जल संसाधन होने के बावजूद कुछ क्षेत्रों में जल की दुर्लभता क्यों पाई जाती है? कुछ क्षेत्रों में जल की दुर्लभता क्यों पाई जाती है बताइए। तो पर्याप्त जल संसाधन होने के बावजूद कुछ क्षेत्रों में जल की दुर्लभता पाई जाती है। यह दुर्लभता जल की खराब गुणवत्ता के कारण हो सकती है। खराब गुणवत्ता के कारण जैसे घरेलू एवं औद्योगिक अपशिष्टों का जल में मिल जाना, रसायनों, कीटनाशकों एवं उर्वरकों का जल में मिल जाना। इस प्रकार उत्सर्जित जल को मानव उपयोग के लायक बनाने हेतु जल के पुनर्शोधन का कोई उपाय नहीं किया जाना, ये कारण है इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन में आपको दे रखा है किसी देश के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उसका आर्थिक बैरोमीटर क्यों कहा जाता है? तो यहां पे दे रखा है इसका उत्तर, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार दो या दो से अधिक देशों के मध्य किया जाता है। व्यापार को या व्यापार के दो घटक होते हैं, आयात एवं निर्यात। एक देश के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की प्राप्ति उसके निर्यातों से आंकी जाती है। जिस देश के निर्यात आयात की अपेक्षा जितने अधिक होंगे उसे विदेशी मुद्रा भी उतनी ही अधिक प्राप्त होगी तथा देश आर्थिक रूप से समृद्ध होता चला जाएगा। एक देश के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की यही प्रगति उसके आर्थिक वैभव का सूचक मानी जाती है। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को एक राष्ट्र का आर्थिक बैरोमीटर भी कहा जाता है। समझ रहे हो क्या? समझ रहे हो तो बहुत बढ़िया बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। <clears throat> बहुसंख्यकवाद से क्या तात्पर्य है? उस देश का नाम बताइए जहां बहुसंख्यकवाद है। तो बहुसंख्यक एक प्रकार का मत है कि बहुसंख बहुसंख्यक समुदाय जिस प्रकार चाहे देश में शासन कर सकता है। बहुसंख्यक सामान्यतः अल्पसंख्यकों की इच्छाओं और आवश्यकताओं की अवहेलना करते हैं। श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद की स्थिति देखने को मिलती है, जहां सिंहलियों का वर्चस्व है, कर्ता धर्ता सिंहली है वहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दस नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कौन कौन से प्रावधान भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बनाते हैं? बताओ भैया बताओ, बढ़िया प्रश्न है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित प्रावधान भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बनाते हैं। भारत का संविधान किसी धर्म को विशेष दर्जा नहीं देता। हमारा संविधान सभी व्यक्तियों एवं समुदायों को उनके उनको अपनी इच्छा से धर्म को अपनाने एवं उसका प्रचार करने की स्वतंत्रता प्रदान करता है। भारतीय संविधान धर्म के आधार पर किए जाने वाले किसी भी प्रकार के भेदभाव को प्रतिबंधित करता है। संविधान राज्य को धार्मिक समुदायों के अंदर समानता सुनिश्चित करने के लिए धर्म के मामले में हस्तक्षेप करने का अधिकार प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन, राजनीतिक दल क्या है? राजनीतिक दलों के विषयों में लोगों की क्या राय है, ये बतानी है। तो राजनीतिक दल, राजनीतिक दल लोगों का एक समूह होता है जो चुनाव लड़ने एवं सरकार में राजनीतिक सत्ता हासिल करने में के उद्देश्य से कार्य करता है। यह संपूर्ण राष्ट्र के हितों को ध्यान में रखकर कुछ नीतियां एवं कार्यक्रम तय करता है। अधिकांश लोग राजनीतिक दलों की आलोचना करते नजर आते हैं। अपनी लोकतंत्र, अपनी लोकतांत्रिक व्यवस्था में राजनीतिक जीवन की प्रत्येक बुराई के लिए दो दलों को ही जिम्मेवार मानते हैं। इसके अतिरिक्त सामाजिक एवं राजनीतिक विभाजनों के लिए भी दलों को ही दोषी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर, लोकतंत्र किस प्रकार एक वैध सरकार का गठन करता है? लोकतंत्र किस प्रकार एक वैध सरकार का गठन करता है? तो ये हो जाएगा वैध सरकार। लोकतंत्र एक वैध सरकार का निर्माण करता है क्योंकि यह जानता, जानता है, क्योंकि यह जनता की सरकार होती है। लोकतंत्र क्या होता है? देखो, लोकतंत्र एक वैध सरकार का निर्माण करता है। लोकतंत्र एक वैध सरकार का निर्माण करता है क्योंकि यह जनता की सरकार होती है। लोकतांत्रिक सरकार, सरकारें जनता के द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधित्वों, प्रतिनिधियों की सरकारों के होने के कारण वैध सरकारें होती है। यानी ये जनता चुनती है और जनता जिन विधायक को चुन लिया वो जाके सीएम को चुनेगा, ठीक है, तो वो जनता की सरकार होगी, वो वैध सरकार होगी, अवैध नहीं होगी। इन्हें देश की जनता के स्वाभाविक स्वीकृति मिली हुई है, होती है। यह जनता की होती है जो अपने के द्वारा, जो अपने द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधित्वों के माध्यम से सरकार बना के स्वयं के ऊपर शासन करवाती है, वो जनता की सरकार होती है, वही वैध सरकार होती है। जनता खुद चुनती है और जनता खुद चुन के अपने राष्ट्र के लिए अपने ऊपर शासन करवाती है, वो जनता की वैध सरकार होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी चलते हैं। नेक्स्ट में दे रखा है, आप क्यों सोचते हैं कि औसत आय विकास को समझने का एक महत्वपूर्ण मापदंड है? व्याख्या कीजिए, व्याख्या आपको करनी है। तो विभिन्न देशों में विकास को मापने के लिए आय का एक महत्व, आय एक महत्वपूर्ण तत्व है, परंतु कुल आय उपयोगी मापदंड नहीं, क्योंकि विभिन्न देशों की जनता भिन्न भिन्न होती है, इसलिए कुल आय की तुलना करने से हमें यह पता नहीं चल पाता कि प्रत्येक व्यक्ति क्या कमा रहा है और क्या आय या प्रति व्यक्ति आय से जाना जा सकता है। इसी कारण हम औसत आय की तुलना करते हैं, जो कि कुल आय को देशों की कुल जनसंख्या से भाग देने पे प्राप्त होती है। इसलिए हम सोचते हैं कि औसत आय विकास को समझने का एक महत्वपूर्ण मापदंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वैश्वीकरण प्रक्रिया में बहुराष्ट्रीय कंपनियों की क्या भूमिका है? वैश्वीकरण की प्रक्रिया में बहुराष्ट्रीय कंपनियां, उसकी क्या भूमिका है, इसके बारे में आपको जानकारी देनी है भैया। देखो, वैश्वीकरण का जन्म विदेशी व्यापार एवं विदेशी निवेश के कारण हुआ है। ये दोनों क्रियाएं मुख्यतः बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा संपादित की जाती है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां वैश्वीकरण की प्रक्रिया में मुख्यतः भूमिका निभा रही है। ये कंपनियां अन्य देशों में अपने उत्पादन का विस्तार कर रही है। विभिन्न देशों के बीच अधिक से अधिक वस्तुओं और सेवाएं, निवेश और प्रौद्योगिकी का आदान प्रदान हो रहा है। विगत कुछ वर्षों की तुलना में विश्व के अधिकांश देश एक दूसरे के अपेक्षाकृत अधिक संपर्क में आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उपभोक्ता का क्वेश्चन आता है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन, जो कि इस सेक्शन का कंप्लीट दी एंड होगा। उपभोक्ताओं के लिए क्षतिपूर्ति निवारण के अधिकार के महत्व का वर्णन कीजिए। तो यह उपभोक्ता को अनु, अनुचित व्यवसाय कार्यों एवं शोषण के विरुद्ध क्षतिपूर्ति मांगने का अधिकार होता है। यदि उपभोक्ता को कोई क्षति पहुंचती है या पहुंचाई जाती है तो उसे हुई क्षति की मात्रा के आधार पर क्षतिपूर्ति प्राप्त करने का अधिकार प्राप्त होता है, अधिकार होता है। इस कार्य को पूर्ण करने के लिए एक सरल एवं प्रभावी जन प्रणाली बनाने की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से ये हमारा कंप्लीट हो जाता है। चार नंबर model paper हमने शुरू किया था, ये कंप्लीट हो गया है। इसका सेक्शन सी और डी और बचा हुआ है, वो अगर आप चाहते हैं तो उनका भी सॉल्यूशन करवा देंगे, लेकिन फिलहाल मैं आपको करवा रहा हूँ सेक्शन ए और बी, और यही संजीव में करवाया है। अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें, ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलेगा, आज की क्लास से विदाई लेते हैं। आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।